हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम अनिल और आप देख रहे हैं Anil sir ITI YouTube channel. आज की अपडेट्स है आईओसीएल की तरफ से, Indian Oil Corporation Limited. ये भर्ती जो है ITI, diploma, inter, graduates, diploma, degree सभी के लिए है। अगर आप आईटीआई हैं या डिग्री हैं, ग्रेजुएट्स हैं, इंटर हैं, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो और एलिजिबल है तो इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। तो अगर आप पहली बार इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। इसी के साथ आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने के पहले सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिए। आपके काफ़ी दोस्त होंगे जो एलिजिबल हो जाएंगे, क्योंकि वो भी इंटरमीडिएट में वो ग्रेजुएट कर लिए होंगे या जो भी है वो एलिजिबल ज़रूर होंगे। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो और हम आगे शुरू करने से पहले अगर आपने आईओसीएल में भर्ती का प्रोसेस नहीं देखा है तो आई बटन पर या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप ज़रूर वीडियो देख लें, जिससे आपको पता चल जाए कि आईओसीएल भर्ती कैसे लेता है। चलिए शुरू करते हैं। यह है Indian Oil Corporation Limited. ये जो Notification है आपको डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये Marketing Division का है, ईस्टर्न रीजन का है, ध्यान रखिए ईस्टर्न रीजन मार्केट डिवीज़न का है, कोलकाता का है। तो इसमें सारी जानकारी देखते हैं। इसमें जो अप्रेंटिस के लिए टेक्निकल और नॉन टेक्निकल apprentice का जो लोकेशन है वो है ईस्टर्न रीजन में, ईस्टर्न इंडिया में, जैसे कि वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, झारखंड और असम में। तो अप्रेंटिस की बात करें तो इससे आपको थोड़ा दिमाग लगाना होगा। इसमें बहुत से ट्रेड्स हैं, बहुत से ट्रेड्स हैं और बहुत से इसमें अलग-अलग तरह के डेजिग्नेशन कोड्स भी हैं आपको यहाँ पे, जैसे कि ट्रेड अप्रेंटिस फीटर के लिए कोड वन। तो अगर आप फीटर हैं, वेस्ट बंगाल में फीटर से अप्लाई करना चाहते हैं तो अपने याद रखिएगा वन पर अप्लाई करना है। अगर आप मैकेनिकल हैं तो डिप्लोमा है, तो डिप्लोमा के लिए आपको वेस्ट बंगाल का ये छठा आपको याद रखना होगा। इस तरह से आपको कोड याद रखना होगा। चलिए इसको थोड़ा हम आपको समझा देते हैं। जैसे ये है, ये इस लाइन में आपको मिल जाएगा ट्रेड्स। तो जैसे कि ट्रेड अप्रेंटिस, ट्रेड अप्रेंटिस के लिए आपको आईटीआई होना होगा। आईटीआई में रिलेवेंट ट्रेड होना होगा। फीटर है तो फीटर ट्रेड आईटीआई में, और यहाँ तक है मशीनिस्ट, फिर ये इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, ये सब आईटीआई ट्रेड्स हैं। तो आईटीआई इसके लिए होना चाहिए। इसमें सीट्स की बात करें तो टोटल नब्बे सीट्स हैं। इधर देखें तो इधर जनरल के लिए अड़तीस है, ईडब्ल्यूएस के लिए नौ, एससी के लिए बीस है, एसटी के लिए चार और ओबीसी के लिए उन्नीस है।
ये टेक्नीशियन अप्रेंटिस की बात करें तो इसमें डिप्लोमा डिग्री के लिए कैंडिडेट्स हैं, तो इससे अपना टोटल 123 हुए हैं। इधर आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज। और इधर देखेंगे अपना ट्रेड कोड भी इधर देख सकते हैं, इधर देखते रहिएगा। और ट्रेड कोड्स के इधर देखेंगे तो trade apprentice data entry operator, इधर आपके ग्रेजुएट और इंटरमीडिएट के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि डेटा एंट्री ऑपरेटर ट्वेल्थ पर है तो ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट्स भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे trade apprentice retail sales associative ये 121 नंबर पर है, इसके लिए दो सीट्स हैं। और ये है, ये नीचे आएगा तो रिटेल सेल्स एसोसिएट, ये सब जो है दो दो सीटें हैं इनमें कंप्लीट। और आगे देखते हैं बिहार में, बिहार में देखिएगा तो फीटर में है तो आपका ये जो कोड हो जाएगा 14 नंबर है फीटर के लिए, इलेक्ट्रीशियन 15। इधर से टोटल आईटीआई के लिए सीट्स देखिएगा तो 30 है और डिप्लोमा होल्डर के लिए 40 सीटें हैं। और डेटा एंट्री ऑपरेटर में फ्रेशर अप्रेंटिस के लिए दो हैं और रि, रिटेल सेल्स एसोसिएट के लिए एक है, डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए दो हैं इधर भी, और ट्रेड अप्रेंटिस में आपका रिटेल सेल्स एसोसिएट में देखते हैं तो एक है। तो इसी तरह उड़ीसा में भी देख सकते हैं अपना अपना रिलेवेंट ट्रेड देख सकते हैं। झारखंड टोटल सीट की बात करें तो 505 है और नीचे आइएगा तो अपना सब समझ में आएगा इधर से। और यहाँ पे आप कहा जा रहा है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो इसका मैंने तो बता दिया वैसे, इसमें अपना अच्छे से कोड वाइज देख सकते हैं किसे जिस कोड का है तो वहाँ पे आपको दिखाई दे देगा। तो आगे और भी देखेंगे तो ये अपना रिलेवेंट ट्रेड का क्वालिफिकेशन देख सकते हैं। वैसे अब मैंने बता ही दिया है आईटीआई और बीटेक के साथ साथ इंटरमीडिएट अगर है तो इंटरमीडिएट के लिए डेटा एंट्री ऑपरेटर में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देखिए डेटा एंट्री ऑपरेटर में fresher non graduate with non graduate graduate नहीं चाहिए, ट्वेल्थ पास होना चाहिए। और डेटा एंट्री ऑपरेटर स्किल्ड के लिए ट्वेल्थ और उसके ट्वेल्थ चाहिए और इक्विवेलेंट स्किल सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो आप और ट्वेल्थ है सिर्फ तो डेटा एंट्री ऑपरेटर में अप्लाई कर सकते हैं। स्किल्ड है, स्किल्ड सर्टिफिकेट अगर आपके पास होगा तो आप इससे अप्लाई कर सकते हैं इस इन सभी कोर्स में। और बाकी इसमें देखते हैं तो सी जी पी होगा, जो भी एग्ज़ाम जो भी एग्ज़ाम का मार्क्स होगा आप लगा सकते हैं। अगर आप बैचलर इंजीनियरिंग बीटेक है, एमबीए है, सीए है, एलएलबी है, एमसीए है, तो इस फॉर्म के लिए आप एलिजिबल नहीं है। तो आप इस ये सब आपके पास डिग्री है तो आप इसके लिए प्लीज़ अप्लाई ना करें, कोई फ़ायदा नहीं है, कोई बेनिफिट नहीं है। एज की बात करें तो एज आपका 30 जनवरी 2021 तक आपको 18 से 24 साल के बीच में होना होगा। इससे अधिक या कम होते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। लेकिन हाँ, S C, S T, O B C, P W D है तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, एज रिलैक्सेशन हो जाएगा यहाँ पे। और पीरियड की बात करें तो अप्रेंटिस आपका 12 महीने का होगा और ट्वेल्थ मंथ का होगा ट्रेड अप्रेंटिस और डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, और सभी के लिए बारह मंथ, और डेटा एंट्री ऑपरेटर का पंद्रह महीने पंद्रह महीने और रिटेल सेल्स एसोसिएट का चौदह महीने, आईटीआई वालों का, डिप्लोमा वालों का बारह महीने का अप्रेंटिस है। और भी आगे देखेंगे सिलेक्शन मेथडोलॉजी। सिलेक्शन मेथडोलॉजी की बात करने के पहले अगर आपने आईटीआई का सिलेक्शन प्रोसेस नहीं देखा, आईओसीएल का सिलेक्शन प्रोसेस नहीं देखा है, तो आई बटन पर या डिस्क्रिप्शन में वीडियो देखकर आप ज़रूर देख लें, उसको सिलेक्शन प्रोसीजर सारी जानकारी उसमें दी गई है। तो सिलेक्शन की बात करें तो आपको पहले रिटन एग्ज़ाम होगा नब्बे मिनट का, जिसमें सभी ट्रेड्स का अलग अलग तरह के सवाल आएंगे, ट्रेड अप्रेंटिस और ट्रेड अप्रेंटिस टेक्निकल का भी और डेटा एंट्री ऑपरेटर, सभी के लिए अलग एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे, जिसमें से सभी देख सकते हैं अपना। और ट्रेड अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करते हैं अकाउंटेंट के लिए, तो आपका generic aptitude including quantitative aptitude से थर्टी मार्क्स, रीजनिंग थर्टी और इंग्लिश लैंग्वेज से आपका चालीस मार्क्स का एग्ज़ाम होगा। ट्रेड अप्रेंटिस की बात करें तो सभी का ट्रेड से आपका चालीस मार्क्स पूछे जाएंगे और एप्टीट्यूड से और बीस मार्क्स हो जाएंगे, रीजनिंग एबिलिटी से बीस और इंग्लिश लैंग्वेज से बीस मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे। डेटा एंट्री ऑपरेटर और सेल्स रिटेल एसोसिएट से जनरल एप्टीट्यूड थर्टी मार्क्स होंगे, रीजनिंग थर्टी मार्क्स और चालीस मार्क्स के बेसिक इंग्लिश होंगे। और आपको मिनिमम चालीस परसेंट मार्क्स लाना होगा तभी आप क्वालिफाई हो पाएंगे, याद रखिएगा। अगर चालीस परसेंट से कम होता है तो आगे के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप नहीं जा सकते। जैसे ही आपका मेरिट लिस्ट आता है उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जी कि इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने होंगे, जो कि मैट्रिक मार्कशीट, आईटीआई का मार्कशीट, इंटरमीडिएट पर है तो इंटरमीडिएट का, डिप्लोमा होल्डर है तो डिप्लोमा होल्डर का सर्टिफिकेट ले जाना होगा, S C S T O B C जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है, पी डब्ल्यू डी है, ई डब्ल्यू एस है, सभी सर्टिफिकेट ले जाने होंगे। और आगे की बात करें तो आपको मार्कशीट सर्टिफिकेट सभी ले जाने हैं, और भी जो कि सर्टिफिकेट्स होंगे वो आपको साथ में ले लेने हैं। मेडिकल फिटनेस आपको लेकर जाना है, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। और भी सारी जानकारी आप इस इस वीडियो में देख देख ही चुके हैं। और आप आई बटन पर और डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके आप अपना आईओसीएल में भर्ती का प्रोसेस ज़रूर देख लीजिएगा। बाकी बात करें कि आपको कोई भी जानकारी होगी तो कैसे मिलेगी, आपको IOCL website पर मिल जाएगी या आपको मेल और एसएमएस के थ्रू आपको बता दिया जाएगा। एडमिट कार्ड, आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा, आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा आईओसीएल के वेबसाइट से। जैसे एडमिट कार्ड आएगा या आपके मोबाइल पर मैसेज आ जाता है, मेल पर भी मैसेज आ जाता है, मेल पर एडमिट कार्ड आ जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर्म कैसे भरें तो फॉर्म भरने के पहले आपको बता दें, आप अगर आप आईटीआई और इंटरमीडिएट है तो आप अप्रेंटिस इंडिया पर अब रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और अगर डिप्लोमा होल्डर है, टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो M H R D NATS पर अप्लाई होना चाहिए, इस पर रजिस्ट्रेशन ज़रूर कर लीजिएगा। दोनों का लिंक हम डिस्क्रिप्शन दे देंगे, देख लीजिए वहाँ से।
आगे बात करें किस तरह से अप्लाई करेंगे तो उतना तो होना चाहिए, अप्रेंटिस इंडिया पर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। उसके बाद आपको IOCL website पर जाकर अप्रेंटिस करने के लिए फॉर्म भरना होगा, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। IOCL का दूसरा वेबसाइट है ईस्टर्न रीजन का, IOCL के मेन वेबसाइट्स पर ये सारी जानकारी नहीं दी गई है। ईस्टर्न रीजन का Marketing Division का, ईस्टर्न रीजन का आपको मार्केट डिवीज़न का अलग वेबसाइट है, वहाँ से आपको सारी जानकारी लेनी होगी और अप्लाई वहीं से करना होगा। तो आगे इसमें इतना ही जानकारी है। आगे ये प्रोसेस है आपको रिक्रूट फॉर्म भरते समय क्या क्या लेना होगा, तो अपना सारी सर्टिफिकेट्स मार्कशीट रख लीजिएगा साथ में, और ब्लैंक इंक से सिग्नेचर कर लीजिएगा वाइट पेज पे, जो हिंदी पेज पे नहीं, ब्लैंक पेज होगा, वाइट सादा ताव बोलते हैं, उस पर साइन कर लीजिएगा। पासपोर्ट साइज फ़ोटो रिसेंट का ये सब रख लीजिएगा, तब फॉर्म भरिएगा। और कट ऑफ का जो डेट है वो है आपका एज है, कट ऑफ डेट जो है आपका एज, और जो बात करें तो इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक होना चाहिए। आपका जो भी एज होगा अठारह से चौबीस, इकतीस जनवरी तक होना चाहिए। आगे की बात करें अदर रिक्रूटमेंट, तो आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, बैंक का पासबुक, चेकबुक, चेकबुक जरूरी नहीं है, बैंक का पासबुक होगा तब पर भी हो जाएगा। आपको आर डी नाट्स मतलब रजिस्ट्रे अप्रेंटिस इंडिया पर और आर डी नाट्स पर, एम एच आर डी नाट्स पर अप्रेंटिस पर रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। तो आगे की डेट की बात करें तो 28 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है अप्रेंटिस का फार्म भरने के लिए, और लास्ट डेट जो है आपका छब्बीस फरवरी को है। छब्बीस अट्ठाईस जनवरी से लेकर छब्बीस फरवरी तक फॉर्म भराएगा। और आपको एडमिट कार्ड आपको एक मार्च तक मिल जाएगा। टेंटेटिव दिया है मतलब ऊपर नीचे हो सकता है, एक, एक के पहले तो नहीं होगा, एक के बाद हो सकता है, एक से चार या पाँच तारीख के बीच में आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। और रिटन टेस्ट जो होगा आपका टेंटेटिव है, जो कि चौदह मार्च को होगा। चौदह मार्च यानी कि ये भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन हो सकता है ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन लगभग चौदह तारीख को आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। और क्वालिफाई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको पच्चीस मार्च तक हो जाएगा। तो चलिए ठीक है, इतना तो जानकारी आपको मिल गया। और आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। रिटन टेस्ट जो होगा आपका कलकत्ता, पटना, भुवनेश्वर, रांची और गुवाहाटी में हो सकता है, इनमें कहीं भी जगह आपका नज़दीकी जगह पर दिया जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही है, और आपको सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे अच्छी तरीके से, तो आपको सारी वीडियोस देख लेनी है और सारे लिंक्स पर देख लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।